नमस्कार दोस्तों, मैं अक्षय आप सभी का ssc adda 247 पर स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी विद्यार्थी बहुत अच्छे होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज के अपने क्लास की। क्लास की शुरुआत करने से पहले एक बार सभी विद्यार्थी जितने भी लोग लाइव जुड़ चुके हैं, एक बार जल्दी से वीडियो के लिंक को कॉपी करें और जहां तक आपकी रीच है, जिस जिस ग्रुप में आप एक्टिव हैं, जहां तक आप इसे शेयर कर सकते हैं, एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए। ये क्लासेस उन सभी स्टूडेंट तक पहुंचनी बहुत आवश्यक है जो तैयारी कर रहे हैं दोस्तों इस वक्त एसएससी एग्जाम की। तो दोस्तों अगर आपका लक्ष्य एसएससी एग्जाम्स क्लियर करना है, आप सीजीएल की बात कर लो, सीएचएसएल की बात कर लो, आप सीपीओ की बात कर लो, तो आपको सुबह में सात बजे मेरे साथ इस समय जुड़ना पड़ेगा। चलिए शुरुआत करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ठीक है। सबसे पहले तो सेवन ए एम का रिमाइंडर सेट करें कि सेवन ए एम maths की स्पेशल क्लास हो रही है। सेवन ए एम maths की स्पेशल क्लास हो रही है, ठीक है, maths की स्पेशल क्लास हो रही है और आप सभी को maths की स्पेशल क्लास में मेरे साथ डेली जुड़ना है, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं। एक छोटी सी इंफॉर्मेशन के साथ क्लास की शुरुआत करूंगा। वो सभी बच्चे जो सीजीएल टीयर वन और टीयर टू दोनों के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं, मेरी ध्यान से सुनना, वो बच्चे जो सीजीएल टीयर वन और टीयर टू दोनों के लिए अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं, ये हमारा फाइनल बैच है, फाइनल सिलेक्शन बैच है। हो सकता है कि इसके बाद बैचेस ना आए। तो वो सभी बच्चे जो सीजीएल टीयर वन और टीयर टू दोनों एक साथ पढ़ना चाहते हैं, पंद्रह मार्च से बच्चे हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है। आप इस बैच से जुड़कर अपनी पूरी प्रिपरेशन कर सकते हैं। कहां से ज्वाइन करेंगे? इसको ज्वाइन करने के लिए आप सभी को अड्डा twenty four seven dot com या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके Y one seven zero coupon code लगा लेना है। Y one seven zero coupon code लगा लेना है, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल सके, ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे मूव करते हैं। वो बच्चे जो सीपीओ के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं, वो बच्चे जो सीपीओ के लिए कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं, वो हमारा सीपीओ का बैच ले सकते हैं। ये भी बच्चे पंद्रह मार्च से ही स्टार्ट हो रहा है और इस बैच को भी ज्वाइन करने का प्रोसेस क्या है, सेम है। आपको अड्डा twenty four seven dot com या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके Y one seven zero coupon code बच्चे आपको लगा लेना है। अब देखो, वो बच्चे जो सीजीएल के लिए पढ़ना चाहते हैं वो हमारा सीजीएल का बैच ले सकते हैं। और आपको पता है सीपीओ की वैकेंसी भी आ चुकी है, नोटिफिकेशन है और बहुत बढ़िया संख्या में वैकेंसीज हैं, है कि नहीं है।
तो सीपीओ के लिए हमारा फाइनल सिलेक्शन बैच ये आ चुका है, क्योंकि सीपीओ का बैच अब नहीं लाएंगे हम लोग। क्यों? क्योंकि आपको पता लिमिटेड टाइम है, टाइम हमारे पास कोई बहुत ज्यादा नहीं है अब इस वक्त, है कि नहीं है। तो बच्चे ये हो गया। अब देखो अगर आप सीजीएल और सीपीओ एक साथ कवर करना चाहते हैं सो that आप हमारे एसएससी महापैक में चले जाएं। एसएससी महापैक का बेनिफिट क्या है? वो बच्चे जो सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस, जीडी सब कुछ एक साथ चाहते हैं, live classes, test series, video courses, plus मेरा पार्थ बैच भी बेटे इसके अंदर आपको मिलेगा। सो that आपको क्या करना है कि आपको जब आप इसको ज्वाइन करें, आप सभी को अड्डा 247.com या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके Y170 coupon code लगाना है, जिससे कि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और जैसे ही Y170 code लगाओगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा, प्लस मेरा पार्थ बैच भी इसके अंदर मिलेगा मेरी तरफ से, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं, पहला क्वेश्चन लेकर आता हूं। रेडी है? जल्दी से एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए बच्चों, जल्दी से एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए। तो क्या आप लोग रेडी? पार्थ बैच बेटे मैं आपको एसएससी महापैक में प्रोवाइड कर दूंगा। हम्म, अगर किसी के पास पार्थ बैच है, कोई बैच मत लो maths के लिए दोबारा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने करिए, क्या होगा इस क्वेश्चन का answer? Find the average, find करिए, बताओ क्या होगा एवरेज। अब देखो पहला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने और आपको एवरेज फाइंड करना, आप कैसे करेंगे? क्वेश्चन क्या कह रहा है? 625, 582, 608, 575, 596, 622, 642 एंड 630 बेटे आपको दिया है। अगर आप ध्यान से देखो तो आपने एक चीज नोटिस की होगी यहां पर कि कुछ वैल्यू 600 से ज्यादा है और कुछ वैल्यू 600 से कम है। देखो आप लोग क्या करते हो, एवरेज निकालने के लिए कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या। नो डाउट ये बेसिक कंसेप्ट है, आप इसको यूज कर सकते हो, लेकिन अगर आप बेसिक से लगाओगे तो ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग क्वेश्चन हो जाएगा आपके लिए, है कि नहीं? और पेपर में आपके पास इतना टाइम नहीं होता है। अब कैसे करें? देखो आपको मैं अपनी एक ट्रिक सिखाता हूं कि जब भी कभी ये क्वेश्चन आएगा और मेरे सामने आएगा तो मैं क्या करूंगा इस क्वेश्चन को करने के लिए, मैं कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या बिल्कुल भी नहीं लगाने वाला। मैंने एक चीज नोटिस की कि कुछ वैल्यू 600 से कम है, कुछ वैल्यू 600 से ज्यादा है, तो मैंने मान लिया एवरेज कितना है, 600 है। मैंने मान लिया एवरेज कितना है, 600 है। मैंने मान लिया एवरेज कितना है, 600 है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखो कुछ वैल्यू 600 से कम है, कुछ वैल्यू 600 से ज्यादा है, तो मैंने मान लिया एवरेज कितना है, 600 है। क्या ये करेक्ट है? नहीं, करेक्ट करेंगे। देखो अगर मैं 625 की बात करता हूं तो ये एवरेज से 25 एक्स्ट्रा है।
582 है, हमने एवरेज कितना माना 600, इससे कितना कम है? कहोगे सर 18 कम है। 608 जो है वो एवरेज से कितना एक्स्ट्रा है? कहोगे सर 8 एक्स्ट्रा है। 575 जो है वो एवरेज से 25 कम है। 596 एवरेज से 4 कम है। 622 एवरेज से 22 एक्स्ट्रा है। 642 एवरेज से 42 एक्स्ट्रा है और 630 जो है वो एवरेज से 30 एक्स्ट्रा है। बोलो है कि नहीं है? अगर आप ध्यान से देखो कुछ वैल्यू पॉजिटिव है कुछ वैल्यू निगेटिव है। अगर कुछ कैंसिल हो सकता है तो पॉसिबल है तो कैंसिल कर लो। कैसे? आपको पता है कि प्लस का 25 माइनस के 25 से कैंसिल हो जाएगा, माइनस का 18 माइनस का 4, माइनस का 18 और माइनस का 4 हो गया माइनस का 22। देखो माइनस का 18 और माइनस का 4 हो गया माइनस का 22 और प्लस के 22 से हो गया कैंसिल। अब देखो हमारे पास बचा क्या, 42 प्लस का 42 प्लस का 8 प्लस का 30, यही तो बचा है। अब हमारे पास क्या बचा, हमारे पास बचा प्लस का 42 है, प्लस का 8 है और प्लस का 30 है, यही तो बचा है। कहोगे सर बिल्कुल। तो 42 और 8 कितना हो गया 50, और 50 और 30 कितना हो गया 80, कितना हो गया 80। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? कहोगे सर बिल्कुल करेक्ट है। कितना हो गया 80 हो गया। और जो भी है सब में बटेगा। कितनी संख्या है? 2 2 4 2 6 2 8 संख्याएं। 8 संख्याओं में बराबर बराबर बांट दो, कैंसिल कर दो। कितनी बार गया? 10 बार, 610। 610 क्या है? करेक्ट आंसर है। 610 क्या है? करेक्ट आंसर है। 610 क्या है? करेक्ट आंसर। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? 610 क्या है? करेक्ट आंसर है। 610 क्या है बच्चों? करेक्ट आंसर। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? जल्दी से बताओ। यस सर क्लियर। बेटे अगर आज आपका पेपर है तो ऑल द बेस्ट आपके पेपर के लिए, ठीक है। जल्दी बिल्कुल कूल माइंड के साथ जाओ, बढ़िया तरीके से पेपर करके आना। अगला क्वेश्चन आपके सामने लेकर आते, बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ट्राई कीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है? On selling an article, on selling an article for rupees 800, on selling an article for rupees 800, a person lost 20% of its selling price. जो person lost 20% of its selling price, at what price should he sell it to gain 25% on cost price? कह रहा कि जब आप 800 रुपए में बेचते हो तो 20% का लॉस हो रहा है, वो भी किस पे? सेलिंग प्राइस पे। यूजुअली क्या होता है, आप सभी को पता है कि प्रॉफिट और लॉस हमेशा कॉस्ट पे कैलकुलेट करते हैं। प्रॉफिट हो या लॉस हो, हमेशा बेटे कॉस्ट पे कैलकुलेट किया जाता है। लेकिन उसने क्या कहा कि जब अगर आप 800 रुपए में बेच रहे हो तो 20% का लॉस है, वो भी किस पे? सेलिंग प्राइस पे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कैसे करेंगे आइए समझाते हैं। देखो आप सबको पता है कि 20% का मतलब क्या होता है। 20% सुनते ही मेरे दिमाग में आता है वन बाई फाइव।
ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है वन बाई फाइव। अब देखो कैसे करते हैं, ये जो डिनोमिनेटर में पांच यूनिट लिखा है हम इसको सेलिंग प्राइस सेलेक्ट कर लेंगे कि पांच यूनिट हमारा क्या है, सेलिंग प्राइस है। पांच यूनिट हमारा क्या है, सेलिंग प्राइस है। अगर मैं पांच का बीस परसेंट निकाल लूं कितना आएगा, एक आएगा। भाई अगर पांच यूनिट सेलिंग प्राइस है, पांच का बीस परसेंट निकालो तो एक आएगा, और एक यूनिट आपका क्या है, लॉस है। ये एक यूनिट बच्चे आपका क्या है, लॉस है। बहुत ध्यान से देखो, ये डिनोमिनेटर में जो पांच यूनिट है इसको हम सेलिंग प्राइस सेलेक्ट करेंगे। पांच का बीस परसेंट निकालो, एक आएगा, एक बच्चे आपका क्या हो गया, लॉस हो गया। क्लियर है, क्लियर है, कोई डाउट नहीं। मतलब पांच रुपए में बेचने पर एक रुपए का लॉस है, पांच रुपए में बेचने पर एक रुपए का लॉस है, तो कॉस्ट कितना होगा बताओ, कॉस्ट कितनी होगी, पांच प्लस एक छह, पांच प्लस एक, भाई पांच प्लस एक यही तो कॉस्ट होगी। कॉस्ट क्या होगी, पांच प्लस एक यानी छह। भाई छह रुपए की चीज है, पांच रुपए में बेचोगे तभी तो एक रुपए का लॉस होगा। देखो छह रुपए की चीज है, पांच रुपए में बेचोगे तभी तो एक रुपए का लॉस होगा। कहोगे सर बिल्कुल करेक्ट कह रहे हो। अच्छा सेलिंग प्राइस कितना है, कहोगे सर पांच यूनिट है। एक्चुअल में सेलिंग प्राइस कितना है, कहोगे सर आठ सौ रुपए। यानी मैं कह सकता हूं कि पांच यूनिट की वैल्यू कितनी है, पांच यूनिट की वैल्यू कितनी, रुपए आठ सौ। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, रुपए एक सौ साठ, एक सौ साठ। तो छह यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, सोलह छक्का छियानवे, नौ सौ साठ, नौ सौ साठ। ये नौ सौ साठ बच्चे आपकी क्या है, कॉस्ट है। ये नौ सौ साठ बेटे आपकी क्या है, कॉस्ट है। क्लियर है, ये नौ सौ साठ बच्चे आपकी क्या है, कॉस्ट है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर, डन। इसमें कोई डाउट? तो ये नौ सौ साठ क्या है बच्चे, ये नौ सौ साठ गुरुजी हमारी क्या है, कॉस्ट प्राइस निकल कर आ गई। अगर कॉस्ट प्राइस पूछता तो नौ सौ साठ रुपए हमारी कॉस्ट है, लेकिन उसने कॉस्ट नहीं पूछा, कह रहा कितने में बेचे कि पच्चीस परसेंट का लाभ प्राप्त हो। तो बेसिकली वो आपसे सेलिंग प्राइस पूछना चाहता है, कितना, नौ सौ साठ की चीज है, कह रहा कितने में बेचे कि पच्चीस परसेंट का लाभ प्राप्त हो, तो एक सौ पच्चीस परसेंट। बोलो क्लियर कि नहीं। अगर मैं पच्चीस से कैंसिल कर दूं, पच्चीस पंचे पच्चीस चौको, चार से कैंसिल कर दे, चार दूनी आठ, सोलह हो गया, चार चौको सोलह, जीरो, पांच चौको बीस, पांच चौको बीस, कैरी कितना हो गया दो, पांच दूनी दस, दो बारह, बारह सौ रुपए, बारह सौ रुपए, बारह सौ रुपए, ठीक है, बारह सौ रुपए। यानी कौन सा ऑप्शन है, कहोगे सर डी ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है, कहोगे सर डी ऑप्शन है। ये सब।
बच्चे इसका मतलब आप प्रिपरेशन अच्छे से नहीं कर रहे, आप लोग अच्छे से पढ़ाई नहीं किए हैं, तभी ये समस्याएं फेस कर रहे हैं, ठीक है। अगर कायदे से पढ़ाई करोगे तो सिलेक्शन होगा। और अगर आपका आज एग्जाम है, कल एग्जाम है, क्योंकि आज सात तारीख है, कल शायद ला, लास्ट एग्जाम है ना, कल जीडी का शायद लास्ट एग्जाम है, मुझे डेट एग्जैक्ट नहीं क्लियर है। एक, चलिए बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो बच्चे इसका मतलब आपने प्रिपरेशन बहुत अच्छे से नहीं की है। हमने तो रेगुलर छह महीने पूरे सर्दियों भर मैंने खड़े होके यहाँ पर पढ़ाया है, ठीक है, बिना एक दिन का गैप लिए, संडे की छुट्टी किए बिना मैंने पढ़ाया है। और एक दिन से ना कुछ होता है ना एक दिन से कुछ बिगड़ता है। अब जाओ, जिसका भी आज एग्जाम है निश्चिंत होके जाओ, पेपर आपका अच्छा होगा। बस किसी भी क्वेश्चन से लड़ाई मत करना, ठीक है, कि हम तो तुमको सॉल्व करके ही रहेंगे, जिद नहीं पालते हैं, आराम से जाओ, बढ़िया से पेपर करके आओगे। चलिए 1250 होना था सर जी, गलत है बेटे, 1200 आएगा बेटे। आप देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, A plus B ratio B plus C ratio C plus A किसके बराबर है, सात अनुपाते छह अनुपाते पांच है। ए बी सी का सम 27 है, तो one upon A ratio one upon B ratio one upon C निकालो। कैसे करेंगे, कैसे करोगे बच्चे, यहां पर ध्यान से देखो ये क्या दिया गया। अगर मैं इन सबको ऐड करूं, लेफ्ट हैंड साइड को जरा ऐड करो, जैसे ही लेफ्ट हैंड साइड को ऐड करोगे तो ये हो जाएगा ए प्लस बी, ये कितना हो जाएगा बी प्लस सी, ये कितना हो जाएगा सी प्लस ए, किसके बराबर हो जाएगा सात प्लस छह प्लस पांच, यही तो होगा। ए प्लस ए कितना हो गया two A, B plus B कितना हो जाएगा two B, C plus C कितना होगा टू सी, किसके बाद सात छह तेरह, सात और छह तेरह पांच अट्ठारह, टू कॉमन करके कैंसिल कर दोगे तो A plus B plus C, A plus B plus C cancel कर दिया, वैल्यू किसके बराबर नौ के बराबर। A plus B plus C value किसके बराबर नौ के बराबर है। अच्छा आपने एबीसी की वैल्यू क्या निकाली आप बताओ गुरुजी, हमने एबीसी की वैल्यू नौ निकाली है। अच्छा एबीसी की एक्चुअल वैल्यू कितनी, A plus B plus C की एक्चुअल वैल्यू सत्ताईस है और आपने कितनी निकाल ली नौ। इसका मतलब आपने जो वैल्यू निकाली है वो एक्चुअल वैल्यू से तीन गुना कम है। भाई ये तीन गुना कम है ना, सत्ताईस नौ त्रिक सत्ताईस होता है ना, ठीक है, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन होता है ना बच्चे। देखो ये वैल्यू जो है वो एक्चुअल वैल्यू से तीन गुना कम है। बोलो है कि नहीं? कहोगे सर बिल्कुल करेक्ट कह रहे हो। अगर ये बेटे तीन गुना कम है, अब देखो क्वेश्चन कैसे करते हैं। आप इसको तीन गुना करने के चक्कर में अभी मत पढ़ो, अभी मत पढ़ो, आप पहले ए बी और सी की वैल्यू निकालो, लास्ट में आके हम इसको बैलेंस करेंगे। कैसे, ध्यान से देखो। आपको पता है A plus B plus C किसके बराबर है, नौ के बराबर है। अगर बच्चे हम यहां से ए की वैल्यू निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, आपको पता है कि तीनों का सम नौ है। अगर ए की वैल्यू निकालनी तो बी प्लस सी हटा दो, बी प्लस सी कितना है, कहोगे सर बी प्लस सी की वैल्यू छह है, बी प्लस सी कितना है, छह है, तो नौ में से छह गया कितना है, तीन। ठीक है, एज it is जब मैं बी की बात करूंगा तो बी की वैल्यू निकालने के लिए आप क्या करो, नौ में से ए प्लस सी, नौ में से ए प्लस सी कितना होगा, पांच घटा दो, पांच घटा दो, वैल्यू किसके बराबर आ गई, चार के बराबर आ गई। ऐसे ही जब मैं सी की वैल्यू निकालूंगा तो क्या करूंगा, नौ में से A plus B, A plus B कितना है, सात, ए प्लस बी कितना है, सात घटा दो, कितना आ गया, कहोगे सर दो आ गया। क्लियर है। अब जब हमने ये निकाल लिया ए बी सी की वैल्यू कितनी है, कहोगे सर ए की वैल्यू तीन है, बी की वैल्यू चार, सी की वैल्यू तीन, दो, इतना क्लियर हो गया। अब आप क्या करो, आपको पता ये जो वैल्यू है वो वास्तविक वैल्यू से तीन गुना कम है, तो इसको बैलेंस करने के लिए इधर तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये नौ हो जाएगा, इसको तीन से मल्टीप्लाई करोगे ये बारह हो जाएगा, इसको तीन से मल्टीप्लाई करोगे ये छह हो जाएगा। ये निकल कर आ गया नौ, बारह और छह बेटे आपका निकल कर आ चुका है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? अब देखो बारह छह अट्ठारह नौ सत्ताईस, एबीसी का सम सत्ताईस हो गया। देखो बारह और छह अट्ठारह, अट्ठारह और नौ सत्ताईस हो गया ना। अब एबीसी की वैल्यू बैलेंस हो गई। अब आप देख लो किसकी वैल्यू निकालनी है, वैल्यू हमको निकालनी वन अपॉन ए, तो ए की वैल्यू कितनी नौ, वन अपॉन बी, बी की वैल्यू कितनी बारह, वन अपॉन सी, सी की वैल्यू कितनी कहोगे सर सी की वैल्यू कितनी छह, तो नौ बारह और छह का एलसीएम कितना आएगा अट्ठारह, कितना हो जाएगा नौ बारह और छह का एलसीएम कितना आएगा बताओ, कहोगे सर छत्तीस। सब जगह छत्तीस का मल्टीप्लाई करो, थर्टी सिक्स का मल्टीप्लाई करो तो कितना आ जाएगा नौ चौको छत्तीस, बारह तिहाई छत्तीस और छह रंग छत्तीस, तो ये कितना होगा चार तीन और छह, चार तीन और छह, चार तीन और छह क्या है करेक्ट आंसर है, चार तीन और छह क्या है करेक्ट आंसर है। ठीक है, चार तीन और छह क्या है करेक्ट आंसर है। ठीक है, चार तीन और छह क्या है करेक्ट आंसर है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर, जल्दी से मुझे बताओ यस सर क्लियर। ठीक है, जल्दी से मुझे बताओ yes sir clear, yes sir clear. चलो वेरी गुड वेरी गुड। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, अगला क्वेश्चन आपके सामने बताइए क्या होगा। पंद्रह गेंदों को एक सौ बीस रुपए में बेचने पर, पंद्रह गेंदों को 120 रुपए में बेचने पर नौ गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। एक गेंद का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। पंद्रह गेंदों को पंद्रह गेंदों को 120 रुपए में बेचने पर, पंद्रह गेंदों को 120 रुपए में बेचने पर नौ गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो एक गेंद का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। एक गेंद का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए, ठीक है, एक गेंद का क्रय मूल्य ज्ञात। ये question very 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 important की कैटेगरी में आता है बेटे। देखो कैसे करेंगे, इस क्वेश्चन करने की ट्रिक क्या है, इस क्वेश्चन को करने की ट्रिक क्या है, इस क्वेश्चन को करने की ट्रिक क्या है, इस क्वेश्चन करने की ट्रिक, नौ गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, नौ गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। क्या होता है? नौ गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। क्या हो रहा है? प्रॉफिट हो रहा है। अच्छा, प्रॉफिट बेटे किसके बराबर होता है? प्रॉफिट बेटे किसके बराबर होगा ये बताओ। प्रॉफिट गुरुजी बराबर होता है selling price minus cost price के। बोलो, प्रॉफिट इसी के बराबर तो होगा। प्रॉफिट किसके बराबर होता है? Selling price minus cost price के बराबर होता है। अब जरा ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, बहुत ध्यान से देखिएगा। अच्छा, प्रॉफिट जो होता है वो selling price minus cost price के बराबर होता है। कह रहा पंद्रह गेंदों को 120 रुपए में बेचने पर, इसका मतलब पंद्रह गेंदों के सेलिंग प्राइस में से, जब आप पंद्रह गेंदों के सेलिंग प्राइस में से माइनस कर देते हैं पंद्रह गेंदों का कॉस्ट प्राइस, क्या मैंने बोला? पंद्रह गेंदों के सेलिंग प्राइस से जब आप माइनस करते हैं पंद्रह गेंदों का कॉस्ट प्राइस, तो प्रॉफिट कितना है? प्रॉफिट बेटे नौ गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर, नाइन सीपी के बराबर है, नाइन सीपी के बराबर है। माइनस का पंद्रह इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो पंद्रह प्लस नौ कितना होगा? चौबीस। तो चौबीस का कॉस्ट प्राइस बराबर बेटे हो गया पंद्रह का सेलिंग प्राइस, पंद्रह का सेलिंग प्राइस, चौबीस का कॉस्ट प्राइस बराबर हो गया पंद्रह का सेलिंग प्राइस। और पंद्रह का सेलिंग प्राइस ये है ना, पंद्रह का सेलिंग प्राइस कितना है? एक सौ बीस रुपए, बराबर कितना हो गया? चौबीस का कॉस्ट प्राइस, चौबीस का कॉस्ट प्राइस। तो एक का कॉस्ट प्राइस कितना होगा? एक सौ बीस डिवाइडेड बाई चौबीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस यानी पांच रुपए, चौबीस पंचे एक सौ बीस यानी पांच रुपए क्या है? करेक्ट आंसर है। चौबीस पंचे एक सौ बीस यानी पांच रुपए क्या है? करेक्ट आंसर है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? जल्दी से एक बार कमेंट करो यस सर क्लियर, जल्दी से एक बार कमेंट करो यस सर क्लियर। और यार क्लास अच्छी लग रही है तो इस क्लास को लाइक और शेयर भी करते हुए चलिए, क्योंकि ये क्लासेस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो बच्चे सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि अब जीडी के बाद हम यहाँ पर सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ और रेलवे को कवर करने वाले हैं।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने। ये question very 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 important की कैटेगरी में आएगा। चल जल्दी से बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। बावन सौ रुपए को एबीसी के बीच, ये एक नया कॉन्सेप्ट आपको आज सीखने को मिलेगा। बावन सौ रुपए को एबीसी के बीच एक बटे तीन, एक बटे चार, एक बटे दो के अनुपात में विभाजित किया जाना था, लेकिन गलती से या सात, चार और पंद्रह के अनुपात में विभाजित कर दिया जाता है, तो सी द्वारा प्राप्त अतिरिक्त राशि कितनी है? मतलब सी को कितना एक्स्ट्रा अमाउंट मिल रहा है। अगर हम गलती से seven ratio four ratio fifteen में बांटते हैं तो सी को कितना एक्स्ट्रा रेशियो अमाउंट मिलेगा। <coughs> सॉरी गाइस, कैसे करोगे, कैसे करोगे, बहुत ध्यान से देखो। देखो हमें पहली चीज तो एक चीज समझो, हमारे पास तीन पर्सन है ए बी सी, इनके बीच में हमको फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज बांटना है। अच्छा, ए बी सी के में अगर आप वन फिफ्टी टू रुपीज बांट रहे हो, देखो क्वेश्चन करने की ट्रिक क्या होती है। पहली चीज तो हम इस क्वेश्चन को इस नौ इस रेशियो में अगर हमको बांटना है, इस रेशियो में बेटे अगर आपको बांटना है तो क्वेश्चन कैसे करेंगे। देखो पहले आप इसको क्या करो, इस रेशियो में नहीं बांट सकते, इसको नॉर्मल रेशियो में कन्वर्ट करो। तीन, चार और दो का एलसीएम कितना आएगा, बारह। सब जगह बेटे आप बारह का मल्टीप्लाई करो। जब आप बारह का मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा तीन चौको बारह, ये हो जाएगा चार तिहाई बारह, और बेटे ये कितना हो जाएगा दो छंग बारह। यानी ये हो गया, देखो सब एलसीएम कितना आ गया बारह, मल्टीप्लाई किया तो तीन चौको बारह, चार तिहाई बारह और छह दो, दो छंग बारह। यानी एबीसी में जो पैसा बढ़ रहा है वो चार, तीन और छह के अनुपात में। मतलब अगर हम आपके पास देखते हैं तो चार तीन सात, सात छह तेरह, अगर तेरह रुपए हैं तो ए को चार रुपए मिल रहे हैं, बी को तीन रुपए मिल रहे हैं और सी को छह रुपए मिल रहे हैं। मैंने क्या बोला, अगर बेटे आपके पास तेरह रुपए हैं, कितने रुपए हैं, तेरह रुपए हैं, तो ए को चार रुपए मिलेंगे, बी को तीन रुपए मिलेंगे और सी को छह रुपए मिलेंगे। अगर टोटल अमाउंट कितना है, तेरह रुपए। अच्छा, गलती से क्या हुआ, गलती से ये पैसा सात, चार और पंद्रह के अनुपात में बढ़ गया। सात चार पंद्रह का मतलब है सात और चार ग्यारह और पंद्रह कितना हो गया, छब्बीस। टोटल अमाउंट कितना है, छब्बीस। देखो अगर टोटल अमाउंट छब्बीस रुपए है तो ए को सात रुपए मिल रहे हैं, बी को चार रुपए मिल रहे हैं और सी को पंद्रह रुपए मिल रहे हैं। ये तो गलत है ना, ये तो गलत हो गया ना। अब सुनो होता क्या, इस क्वेश्चन के पीछे का लॉजिक और कॉन्सेप्ट क्या होता है समझो। पैसा बावन सौ रुपए ही है, पैसा बावन सौ रुपए ही है, बट जैसे ये बावन सौ रुपए ही है बेटे, ये बावन सौ रुपए पहले चार, तीन और छह के अनुपात में बट रहा था, अब यही बावन सौ रुपए सात, चार और पंद्रह के अनुपात में बट रहा है। तो बच्चों जब भी कभी ऐसा क्वेश्चन आए तो इनमें क्या करते हैं, इस अमाउंट का बैलेंस होना बहुत जरूरी है, क्योंकि पैसा कांस्टेंट है। पहले इस रेशियो में बांट रहे थे, अब इस रेशियो में बांट रहे हो, तो पैसे का कांस्टेंट होना बहुत जरूरी है। ये कह रहा टोटल अमाउंट तेरह, ये कह रहा टोटल अमाउंट छब्बीस यूनिट है, ये तो गलत है ना, तो बैलेंस करो। एलसीएम कितना आएगा छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस एकम छब्बीस। बोलो यस या नो? कहोगे सर बिल्कुल। तो जिस साइड तेरह है उस साइड दो से मल्टीप्लाई कर दो, जिस साइड छब्बीस है उस साइड एक से मल्टीप्लाई कर दो। जैसे तेरह है दो से मल्टीप्लाई करो, छब्बीस है तो एक से मल्टीप्लाई करो। मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा चार गुणे दो कितना होगा आठ, देखो चार गुणे दो आठ, तीन गुणे दो कितना होगा छह, और छह गुणे दो कितना होगा बारह। ये ए है, ये बी है और ये सी है, और ये कितना हो जाएगा सात एकम सात, ये कितना हो जाएगा चार एकम चार, और ये हो जाएगा पंद्रह एकम पंद्रह। अब देखो इधर भी देखो बारह आठ बीस छह छब्बीस, पंद्रह चार उन्नीस सात छब्बीस। जब बोथ साइड देखो इधर भी टोटल सम 26 है और इधर भी टोटल सम कितना हो गया बेटे 26। क्लियर है? अब देखो ध्यान से, ए को पहले आठ मिल रहे थे, अब कितने मिल रहे हैं सात, ए में एक यूनिट की कमी है। बी को पहले छह मिल रहे थे, अब कितना मिल रहा है चार, बी में दो यूनिट की कमी है। सी को पहले बारह मिल रहे थे, अब पंद्रह मिल रहे हैं, सी में तीन यूनिट एक्स्ट्रा हो गया। अब आप यहीं से चेक कर सकते हैं कि आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। एक ए में एक यूनिट की कमी है, बी में दो यूनिट कमी और सी में कुल मिलाकर तीन यूनिट एक्स्ट्रा हो गया। भाई ए में एक यूनिट की कमी है, बी में दो यूनिट कमी, कुल मिलाकर सी में तीन यूनिट क्या हो गया एक्स्ट्रा हो गया, बढ़ गया। देखो यहां से एक यूनिट, यहां का दो यूनिट, कुल मिलाकर तीन यूनिट आपने सी को दे दिया। क्लियर है? मतलब आपका डेट करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट डायरेक्शन में आप जा रहे हो। टोटल अमाउंट कितना है 26 यूनिट, चाहे ऊपर से चेक कर लो टोटल अमाउंट, नीचे से चेक करो तो भी 26 यूनिट है। और 26 यूनिट टोटल अमाउंट, बट एक्चुअल में कितना है बावन सौ रुपए। एक्चुअल में एक्चुअल वैल्यू कितनी कहोगे सर बावन सौ रुपए। इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी छब्बीस दुना बावन यानी दो सौ रुपए। तो सी को कितना एक्स्ट्रा मिल रहा है तीन यूनिट, तो तीन यूनिट की वैल्यू कितनी होगी छह सौ रुपए। तीन यूनिट की वैल्यू छह सौ रुपए। कौन सा ऑप्शन है कहोगे सर बी ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है कहोगे सर बी ऑप्शन है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? गुड मॉर्निंग, मजा आ गया पढ़ के? पढ़ के मजा आ रहा है ना? एकदम बेहतरीन लेवल के क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं, लग रहा है ना कि सिलेक्शन होगा? बोलो क्या आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आ रहा है कि सर हाँ अब लग रहा है कि हमारा सिलेक्शन होगा, अगर हमने इस तरीके से पढ़ाई कर ली, इस लेवल से क्वेश्चंस कर लिए तो हाँ सिलेक्शन होगा।
बोलो। चलिए लाइक और शेयर भी करते हुए चलिए, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ट्राई कीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक पुरुष दो महिला या तीन लड़कियां, सॉरी एक पुरुष दो लड़के या तीन लड़कियां कार्य को 88 दिन में करते हैं। एक पुरुष एक लड़का और एक लड़की समान कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे, ये आपसे पूछा गया है, ये आपसे पूछा गया है। एक बच्चा कह रहा शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक नहीं है बेटे, वो मैंने आपको समझाने में कितना तो शॉर्ट है यार, दो रेशियो बैलेंस करने ऊपर नीचे, बस काम खत्म। समझाने में नो डाउट हमें एक्स्ट्रा टाइम लगा, पर अगर आप सोचो कि ओवरऑल आपने किया क्या, केवल ऊपर और नीचे रेशियो तो बैलेंस किए हैं, क्वेश्चन बन गया। चलो क्वेश्चन को सोचा करो कि आखिर सर ने इतना टाइम देके क्या समझाया है, और उसके बाद आपको चीजें अपने आप क्लियर हो जाएंगी। देखो आपको पता है कि वन मैन को, अगर आपको वन मैन को काम पे लगाते हैं, अगर आप वन मैन को काम पे लगाएंगे तो भी काम आपका 88 डेज में होगा। टू बॉयज को काम पे लगाएंगे तो भी काम आपका 88 डेज में होगा। अच्छा, थ्री गर्ल्स को अगर आप काम पे लगाते हैं, क्या कर रहे हैं, थ्री गर्ल्स को अगर आप काम पे लगाते हैं तो भी काम 88 डेज में होगा। देखो वन मैन को काम पे लगाया तो भी काम 88 डेज में रहेगा, टू बॉयज को काम पे लगाओगे तो भी काम 88 डेज में होगा, थ्री गर्ल्स को काम पे लगाओगे तो भी 80 डेज। मतलब वन मैन 88 डेज में जितना काम कर रहा उतना टू बॉयज 88 डेज में कर रहे हैं, थ्री गर्ल्स भी 88 डेज में कर रहे हैं। तो आप 88 88 88 कैंसिल कर दो, तो बचा क्या, one man is equal to two boy is equal to three girls. तो आप यहां से निकाल लो मैन, बॉय और गर्ल की कार्य क्षमता यानी एफिशिएंसी का रेशियो कितना आएगा। कहोगे सर ये हो जाएगा वन अपॉन वन, ये कितना हो जाएगा वन बाई टू, ये हो जाएगा वन बाई थ्री, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, one man is equal to two boy is equal to three girls, तो क्या हो जाएगा वन, वन मैन है तो one upon one, two boy तो one by two, three girls है तो वन बाई थ्री। तो देखो वन टू थ्री का एलसीएम कितना आएगा सिक्स, वन टू थ्री का एलसीएम कितना आएगा सिक्स, सब जगह सिक्स का मल्टीप्लाई करो तो ये कितना होगा छह कम छह, ये कितना हो जाएगा दो तिहाई छह, ये कितना हो जाएगा तीन दूनी छह, ये निकल कर आ गया। मतलब मैं कह सकता हूं मैन एक दिन में छह काम कर रहा है, मैन एक दिन में छह काम कर रहा है, बॉय एक दिन में तीन काम कर रहा है, गर्ल एक दिन में दो काम कर रही है। ये इनकी एफिशिएंसी का रेशियो यानी कार्य क्षमता का अनुपात निकल कर आ गया। अब आपसे कह रहा है एक पुरुष एक लड़का और एक लड़की मिलकर काम को कितने समय करेंगे। हम काम करवा लेंगे, काम करवाएंगे, डेफिनेटली करवाएंगे, बट उससे पहले बताओ टोटल वर्क कितना है। देखो कैसे निकालते हैं टाइम, कैसे निकालते हैं? देखो चाहो तो बेटे टोटल वर्क आप यहां से निकाल लो, चाहो तो टोटल वर्क आप यहां से निकाल लो, चाहो तो टोटल वर्क यहां से निकाल लो। क्यों? आपको पता वन मैन काम को 88 डेज में कर रहे हैं तो ये भी टोटल वर्क है, टू बॉय भी एक काम को 88 डेज में कर रहे हैं तो भी ये भी टोटल वर्क है, और थ्री गर्ल्स भी 88 डेज में कर रहे हैं तो बेटे ये भी आपका टोटल वर्क है, जहां से आपको उचित लगे। तो मैंने एक चीज देखा कि वन मैन काम को 88 डेज में कर रहा है, वन मैन काम को 88 डेज में कर रहा है। कितने लोग बारे में पूछा गया है? वन मैन, वन बॉय और वन गर्ल कितने समय करेगा? तो देखो वन इंटू, देखो मैन एक दिन में कितना काम कर रहा है, मैन एक दिन में छह काम करेगा, इंटू 88 डिवाइडेड बाई, आपको पता है मैन एक दिन में छह काम कर रहा तो छह कम छह, बॉय एक दिन में कितना काम कर रहा है, तीन काम कर रहा तो तीन एक कम तीन, गर्ल एक दिन में कितना काम कर रही, दो काम कर रही, दो एक कम दो, छह तीन नौ दो ग्यारह, ये कितना हो गया, छह तीन नौ दो ग्यारह, ग्यारह अठे अट्ठासी, आठ गुणे छह कितना हो गया, अड़तालीस दिन, आठ गुणे छह कितना हो गया, अड़तालीस दिन। कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? जल्दी से बताओ। Yes sir clear. Radhe Radhe, good morning. चलो प्रॉपर बहुत अच्छे से चीजें क्लियर हुई हैं, यस या नो, या किसी स्टेप पर कोई डाउट रह गया है? आप लोग जल्दी से बताओ, क्या आपको हर एक चीज बहुत अच्छे से क्लियर हुई? और सेशन को एक बार जल्दी से पहले लाइक और शेयर करो, फिर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, ट्राई कीजिए एक बार जल्दी से क्लास को लाइक और शेयर करो, फिर आगे बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो मैंने आपको डेसिमल बहुत अच्छे से पढ़ाया है, डेसिमल मैंने इसी टाइमिंग में बहुत अच्छे से पढ़ाया है। एक बार फिर से बता देता हूं। देखो मैंने आपको बताया था कि डेसिमल के तीन मेन पॉइंट होते हैं। पहला जीरो पॉइंट पी और पी के ऊपर बार है तो हम इसको कहते हैं पी अपॉन नाइन। अगर जीरो पॉइंट पी क्यू आपको दिया गया है, पी और क्यू दोनों के ऊपर बार है, तो हम इसको लिख देंगे पी क्यू अपॉन नाइनटी नाइन। अगर बच्चे ये दिया गया zero point P Q R, P Q R, P Q R किसके बराबर हो जाएगा? कहोगे सर पी क्यू आर में से माइनस कर दो पी अपॉन, ठीक है, दो संख्याओं के ऊपर बार, दो बार नौ और एक बार जीरो।
ये होता है। ये तीन पॉइंट होते हैं। अगर ये तीन पॉइंट अगर ये तीन पॉइंट आपको पता है, आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। देखो जो वैल्यू डेसिमल से पहले लिखी है, मैंने क्या बोला, जो वैल्यू डेसिमल से पहले लिखी है इसको एज it is लिख दो, ये तो जिंदगी में कभी कलेश करेगा नहीं। जो डेसिमल के बाद है कलेश उसका है। तो ये हो जाएगा एट सेवन सिक्स एट में से माइनस कर दो एट, क्योंकि एट के ऊपर बार नहीं है। जिस संख्या के ऊपर बार नहीं होता उसको माइनस कर देते हैं। तीन संख्याओं के ऊपर बार है तो तीन बार नौ, और एक संख्या के ऊपर नहीं है तो एक बार जीरो, ये करना होता है। तीन संख्याओं के ऊपर बार है तो तीन बार नौ, और एक संख्या के ऊपर नहीं है तो एक बार जीरो, ये होता है। तो टू अपॉन ये कितना हो जाएगा, ट्रिपल नाइन जीरो, ऊपर क्या होगा माइनस कर देंगे, आठ में से आठ गया कितना जीरो, ठीक है, ये हो जाएगा छह, ये हो जाएगा सात और ये हो जाएगा आठ, ये दोनों इससे कैंसिल, तो ये हो जाएगा टू होल। अगर मैं इसको तीन से कैंसिल कर दूं, तीन से कैंसिल करोगे तीन तरीके नौ, तीन तरीके नौ, तीन तरीके नौ, तीन से कैंसिल कर दो तीन दूनी छह, तीन नवा सत्ताईस, तीन दूनी छह, तो ये आंसर है। कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। देखो मुस्कुरा रहा है यहाँ बैठ के, देखो आई तरीके ही है, मुस्कुरा रहा है कि नहीं मुस्कुरा रहा है? जल्दी से बताओ यस सर क्लियर, जल्दी से बताओ यस सर क्लियर। सारे बच्चे एक बार कमेंट करें और मुझे बताएं यस सर क्लियर, कोई डाउट नहीं है। चलो प्रॉपर क्लियर है, प्रॉपर क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है। अगला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, जितने भी लोग एग्जाम देने जा रहे हैं उनके लिए तो इंपॉर्टेंट है, और ये क्वेश्चन एक दो बार नहीं कई बार आपके एग्जाम में आया है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, चीनी की कीमत में बीस परसेंट की वृद्धि हुई, एक व्यक्ति अपना व्यय केवल आठ परसेंट बढ़ाना चाहता है, तो खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी चाहिए? अगर आप ये चाहते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है चीनी की कीमत में, चीनी की कीमत में बीस परसेंट की वृद्धि हो रही है, चीनी की कीमत में बीस परसेंट की वृद्धि हो रही है। कह रहा है कि व्यय, व्यय में एक व्यक्ति व्यय कितने परसेंट बढ़ाए कि खपत में के व्यय केवल आठ परसेंट बढ़ाना चाहता है, कंजम्पशन केवल आठ परसेंट बढ़ाना, मतलब आपका एक्सपेंस केवल आठ परसेंट बढ़ाना चाहता है, तो इसका मतलब खपत में कितने परसेंट की कमी करनी पड़ेगी बताइए। सत्रह क्वेश्चन करके आया हूं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो अच्छा एक बात देखो, मान लो चीनी की कीमत पहले कितनी थी, सौ रुपए थी। चीनी की कीमत कितनी थी, सौ रुपए थी। चीनी की कीमत कितनी थी, सौ रुपए थी। अब आपने क्या किया, चीनी की कीमत पे बीस परसेंट की वृद्धि हो गई है, तो चीनी की कीमत एक सौ बीस हो गई।
चीनी की कीमत कितनी हो गई? 120 हो गई। भाई चीनी की कीमत 100 थी, चीनी की कीमत 120 हो गई। चीनी की कीमत बेटे 100 थी और प्राइस 20% बढ़ गया। प्राइस 20% बढ़ने का मतलब है कि आपका एक्सपेंस भी 20% बढ़ेगा। भाई अगर आप पहले 100 रुपए खर्च कर रहे थे तो अब उतनी ही चीनी के लिए आपको 120 रुपए खर्च करने पड़ेंगे। लेकिन आपकी सरकारी नौकरी तो अभी लगी नहीं है, तो आपने क्या कहा, आपका भाई बजट का इश्यू है, आपने क्या किया कि सर हम 120 तो नहीं खर्च कर सकते, हम जित-, कितना भी एक्सटेंड करें हम 108 रुपए ही खर्च कर, कर सकते हैं। इसका मतलब आप क्या करेंगे, इसका मतलब आप ये चाहते हैं कि हमारा जो एक्सपेंस जो 120 था वो 120 ना होके केवल 108 हो, यानी हमारा जो एक्सपेंस है वो 100 से बढ़कर केवल 108 हो, बस इतना आप चाहते हैं। बोलो यस या नो? कहोगे सर बिल्कुल। इसका मतलब अगर आपको अपने एक्सपेंस को जो कि 120 हो रहा है उसको 108 करना है, यानी कितने की कमी कर रहे हो, कितने कमी कर रहे हो? कहोगे सर 12 की कमी करना है, कितने पर? 120 पर। तो बताओ 100 पर कितना होगा? ये इससे कैंसिल, ये इससे कैंसिल, कितना होगा? 10%। यानी आपका एक्सपेंस बेटे क्या होगा? 10%। आपका सॉरी कंजम्पशन आपको क्या करना पड़ेगा? 10% कम करना पड़ेगा। कंजम्पशन आपको 10% कम करना पड़ेगा। कंजम्पशन बेटे आपको 10% कम करना पड़ेगा, खपत आपको 10% कम करनी पड़ेगी। क्लियर हो गया? Good morning, very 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 good morning. जल्दी से बताओ यस सर क्लियर, जल्दी से बताओ यस सर क्लियर, ठीक है, जल्दी से बताइए यस सर क्लियर, जल्दी से बताइए यस सर क्लियर प्रॉपर। चलिए अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 9, ट्राई कीजिए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन कह रहा है एक ट्रेन जयपुर से, सभी लोग बच्चे पहले एक बार लाइक और शेयर करो फिर आगे बढ़ते हैं। सभी बच्चे सेशन को एक बार क्लास को जल्दी से लाइक और शेयर करें फिर मैं आगे बढ़ता हूं। जल्दी से एक बार लाइक और शेयर करो फिर मैं आगे बढ़ता हूं। क्वेश्चन कह रहा है एक ट्रेन जयपुर से, a train start from Jaipur at 9 AM and reach Delhi at 3 PM. Another train start from Delhi at 11 AM and reach Jaipur at 4 PM. Find the meeting time. कह रहा कितने समय दोनों ट्रेन्स आपस में मिलेंगी। क्या ये क्वेश्चन आपसे बनेगा? क्या लाडलो ये क्वेश्चन आपसे बनेगा? आप लोग मुझे बताओ। बहुत आसान तरीका मैं आपको सिखाता हूं, बहुत बहुत ध्यान से देखो। कभी को ऐसा क्वेश्चन आए इसी तरीके से करना, कोई गलत कर दे तो मुझे ले, मेरे पास लेके आना। देखो ये है, ये हमारा क्या है, ये हमारा जयपुर है, ये हमारा क्या है, जयपुर है, और ये क्या है, हमारी दिल्ली है। ठीक है, क्वेश्चन कह रहा a train start from Jaipur at 9 AM। ये जयपुर से 9 AM पर स्टार्ट हो रही ट्रेन और जब दिल्ली पहुंच रही तो टाइमिंग कितनी है, 3 बज रहे, 3 PM पर वो दिल्ली पहुंच रही है।
अच्छा एक बात बताओ, पहली ट्रेन को जयपुर से दिल्ली जाने में कितना समय लगा? नौ से दस, ग्यारह, बारह, एक, दो, तीन, कितना समय लग रहा है? छह घंटे। सिंपल सी चीज है, ठीक है। अगर नौ बजे चल रहे हो और तीन बजे पहुंच रहे हो, नौ बजे चल रहे हो बेटे, तीन बजे पहुंच रहे हो, तो दिल्ली से जय जयपुर से दिल्ली जाने में कितना समय लग रहा है? छह घंटे का समय लग रहा है। अच्छा अब मैं बात करता हूं, जो दूसरी ट्रेन है वो यहां से क्या बजे, वो दिल्ली से स्टार्ट हुई क्या बजे? ग्यारह बजे, इलेवन ए एम पर। और जब ये जयपुर पहुंची तो समय कितना लग रहा है? फोर पी एम। कितना समय लगेगा जयपुर से, दिल्ली से जयपुर जाने में कितना समय लग रहा है? पांच घंटे। काउंट कर लो, ग्यारह से बारह, एक दो तीन चार, देखो ग्यारह से बारह, एक दो तीन चार, पांच घंटे का समय लग रहा है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? अब सुनो ध्यान से, एलसीएम कितना आएगा? तीस, तीस आ गया। देखो पहली ट्रेन जो कि जयपुर से दिल्ली जा रही, इसको कितना समय लग रहा है? इसको समय लग रहा है छह घंटे। दूसरी ट्रेन जो दिल्ली से जय सॉरी गाइस, दिल्ली से जयपुर आ रही है, इसको कितना समय लग रहा है? पांच घंटे। बोलो है कि नहीं? कहोगे सर बिल्कुल। तो एलसीएम कितना आएगा? तीस। एलसीएम कितना आएगा? तीस। मान लो तीस किलोमीटर की दूरी है। अब तीस मानो या तीन सौ मानो, इससे आंसर पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। पहली ट्रेन छह घंटे में तीस किलोमीटर जा रही, छह घंटे में तीस किलोमीटर जा रही, तो इसकी स्पीड हो गई पांच किलोमीटर प्रति घंटे। अगर पहली ट्रेन छह घंटे में तीस किलोमीटर जा रही तो इसकी स्पीड हो गई पांच किलोमीटर प्रति घंटे, और दूसरी ट्रेन पांच घंटे में तीस किलोमीटर जा रही तो इसकी स्पीड हो गई छह किलोमीटर प्रति घंटे। अब देखो जब भी कभी ये क्वेश्चन आए, सबसे पहले देखा करो क्या स्टार्टिंग टाइम सेम है। सबसे पहले देखो क्या स्टार्टिंग टाइम सेम है, स्टार्टिंग टाइम सेम है, ठीक है। स्टार्टिंग टाइम देखो, ये नौ बजे स्टार्ट हो रही ट्रेन, ये नौ बजे स्टार्ट हो रही है और ये ग्यारह बजे स्टार्ट हो रही है, ग्यारह बजे स्टार्ट हो रही है। क्या दोनों का स्टार्टिंग टाइम सेम है? नहीं, तो स्टार्टिंग टाइम को सेम करो। इसको दो घंटे चलाओ तो दो घंटे के बाद समय कितना होगा? इलेवन ए एम। अच्छा दो घंटे के बाद क्या हो जाएगा? दो घंटे के बाद क्या होगा भाई? पांच किलोमीटर प्रति घंटे का मतलब क्या होता है? पांच किलोमीटर प्रति घंटे का मतलब होता है एक घंटे में पांच किलोमीटर, दो घंटे में दस किलोमीटर। दो घंटे में कितना आ गया? दस किलोमीटर। दो घंटे में दस किलोमीटर। अगर एक घंटे में पांच किलोमीटर है बेटे तो दो घंटे में कितना होगा? दस किलोमीटर होगा। टोटल डिस्टेंस कितनी है? तीस किलोमीटर। ये दस किलोमीटर, तो ये कितना होगा? बचा हुआ बीस किलोमीटर होगा, बीस किलोमीटर होगा। अब जरा ध्यान से देखो, ये ट्रेन ग्यारह बजे इधर से जा रही है, कितने की स्पीड से? पांच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से।
दूसरी ट्रेन 11 बजे इधर से स्टार्ट होती, कितने की स्पीड से? 6 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। कितने समय में आपस में मिलेंगी? तो टाइम निकाल लो, टाइम किसके बराबर होगा? Distance upon speed. तो इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है? 20 किलोमीटर। स्पीड क्या है आपको पता है, जब दो ऑब्जेक्ट अपोजिट मूव करते तो रिलेटिव स्पीड क्या होगी? ऐड होगी। 6 और 5 11, डिवाइड कर दो तो 11 एक कम 11 और 9 कितना होगा? 20 बटे 11 घंटे। तो भैया एक घंटे तो पूरे पूरे हो गए, एक घंटे तो पूरे पूरे हो गए, ठीक है। नौ बटे ग्यारह घंटे, नौ बटे ग्यारह क्या है? नौ बटे ग्यारह घंटे। इसको जरा मिनट में कन्वर्ट करो, 60 से मिनट, नौ छाक चौवन, पांच सौ चालीस डिवाइडेड बाई ग्यारह, कितनी बार जाएगा? ग्यारह चौको चौवालीस, कितना बचा? ग्यारह चौको चौवालीस हो गया, घटा दो कितना आएगा? 10 आएगा, तो 100 हो जाएगा, ग्यारह नवैया निन्यानवे, लगभग लगभग उनचास मिनट, लगभग लगभग बेटे उनचास मिनट आपको और लगेंगे। तो अभी समय क्या हो रहा है? अभी समय हो रहा है ग्यारह बज रहा है, तो एक घंटे के बाद बारह बज के उनचास मिनट पीएम, बारह बज के उनचास मिनट पीएम क्या है करेक्ट आंसर? बारह बज के उनचास मिनट यानी पीएम क्या है बच्चों करेक्ट आंसर। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? सारे बच्चे एक बार कमेंट करें यस सर क्लियर। सारे लगभग 49 बिल्कुल करेक्ट है। सारे स्टूडेंट एक बार कमेंट करें यस सर क्लियर, कोई डाउट है? अगला क्वेश्चन, ये अभी जीडी में भी पूछा गया क्वेश्चन है, ये सीजीएल का भी क्वेश्चन है, और भी बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। करके दिखाओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। एबीसी एक कार्य को 30 दिन, 45 दिन और 90 दिन में पूरा कर सकते हैं। एक काम को शुरू करता और हर तीसरे दिन बी और सी द्वारा उसको सहायता दी जाती, तो कार्य कितने दिन में पूरा होगा? जल्दी से बताओ। हर तीसरे दिन बी और सी बेटे उसकी सहायता के लिए आते हैं, तो बताओ कार्य कितने दिन में पूरा हो जाएगा? कार्य कितने दिन में पूरा हो जाएगा? क्या ये क्वेश्चन आपसे बनेगा? क्या ये क्वेश्चन बच्चों आपसे बनेगा? बहुत ध्यान से देखो, आपको पता है एक काम को कितने समय में करता है गुरुजी? एक काम को 30 दिनों में करता है। ध्यान से देखो, एक कार्य को 30 दिनों में करता है। बी कितने समय में करता है? बी कार्य को 45 दिनों में करता है। सी कार्य को 90 दिनों में करता है। सी कार्य को 90 दिन में करता है। एलसीएम कितना आएगा? 90। तीस तिहाई नब्बे, पैंतालीस दुना नब्बे, नब्बे एक कम नब्बे। क्लियर है? कहोगे सर बिल्कुल। अब देखो ए पहले दिन आएगा, ए पहले दिन आएगा, तीन कार्य करेगा, फिर अगले दिन ए ही आएगा, अब ए आएगा तीन कार्य करेगा, लेकिन तीसरे दिन ए की सहायता के लिए बी और सी भी आएंगे। देखो ए पहले दिन आएगा, तीन कार्य करेगा, फिर अगले दिन दूसरे दिन भी ए ही आएगा, लेकिन जैसे ही तीसरा दिन होगा ए की सहायता के लिए बी और सी आएंगे और तीनों मिलके तीन दो पांच और एक छह कार्य कर रहे हैं। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर?
तो कुल मिलाकर तीन और तीन छह और छह बारह, कुल मिलाकर बारह कार्य हो चुका है। कितने दिन में? तीन दिन में। अब ट्रिक क्या है, बारह का टेबल करो, बारह का टेबल करो, क्या आपको टोटल वर्क नब्बे मिलेगा? बारह का टेबल करो, क्या टोटल वर्क नब्बे मिलेगा? नहीं। तो बारह सत्ते चौरासी, बारह सत्ते चौरासी, चौरासी हो गए, सात से मल्टीप्लाई करो, एक स्टेप पहले रुक जाओ, तो इधर भी सात से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आएगा? इक्कीस दिन, इक्कीस दिन। बारह सत्ते चौरासी कितना होगा? इक्कीस दिन। अब देखो अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब इतना तो हो गया, अभी मल्टीप्लाई कर लिया, कुछ काम रह गया, कौन आएगा जिसने काम को स्टार्ट किया, कौन आएगा? ए। ए आएगा बेटे, तीन कार्य करेगा, ए आएगा तीन कार्य करेगा, ठीक है, एक दिन ऐड कर दो, कितना हो गया? सत्तासी। फिर अगले दिन ए आएगा, तीन कार्य करेगा, कुल मिला कितना हो गया? नब्बे, एक दिन और ऐड कर दो, तेईस दिन, तेईस दिन में कार्य पूरा हो जाएगा, तेईस दिन में कार्य पूरा हो जाएगा। बी ऑप्शन, तेईस दिनों में कार्य पूरा हो जाएगा। क्लियर है? तेईस दिनों में कार्य पूरा हो जाएगा। क्लियर हो गया? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट नहीं। चलो आगे देखो, चलिए हम आगे मूव करें उससे पहले कुछ बातों पे डिस्कस कर लेते हैं जरा। आप सभी विद्यार्थी मुझे ध्यान से सुनिएगा, जितने भी लोग तैयारी करें आप यहां पर जाएं, अड्डा 247.com को सर्च करें। जैसे ही बच्चे आप अड्डा 247.com सर्च करते हो बच्चे, इस तरीके का प्रॉपर पेज आपका ओपन होता है। यहां पर बच्चे ऑल कोर्सेस पे आके, एसएससी पर आके और आप सीपीओ पे आएंगे। जैसे बच्चे आप सीपीओ पे आएंगे तो देखो ये आपका फाइनल सिलेक्शन बैच है, ये बच्चे आपका फाइनल सिलेक्शन बैच है। वो बच्चे जो सीपीओ के लिए पढ़ना चाहते हैं, ये फाइनल सिलेक्शन बैच है, सीपीओ का दूसरा बैच नहीं आएगा। रीजन है क्योंकि मई में पेपर, मार्च आधा होने को जा रहा है, मार्च आज कितनी तारीख हो गई? सात तारीख हो गई, मार्च स्टार्ट हो गया, बीच में अप्रैल, मई के स्टार्टिंग में पेपर हम दूसरे बैचेस नहीं ला सकते हैं। ये फाइनल बैच है, अगर आप सीपीओ के लिए पढ़ना चाहते हैं तो आप इस बैच से जुड़ जाइए आज ही, ठीक है। उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए बेटे इसका प्राइस है, वाई वन सेवन जीरो इसका कूपन कोड अप्लाई कर दो। अठारह सौ उनतालीस रुपए में कंप्लीट सीपीओ का बैच है जो आपका हो जाएगा। जो जो फैकल्टीज पढ़ा रही हैं आप देख सकते हैं, मैं हूं, आशुतोष सर हैं, अतुल सर हैं, पवन सर हैं, साहिल सर हैं, नौदीप सर और इंग्लिश के लिए हमारी स्वाति मैम यहां पर जुड़ी हुई हैं आप लोगों के साथ। तो वो बच्चे जो सीपीओ के लिए कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो हमारे इस बैच से जुड़कर अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, इसको ज्वाइन करने के लिए आप सभी को अड्डा 247.com कॉम या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके Y170 coupon code बच्चे आपको लगा लेना है, सो that आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। ये प्राइस और कम हो जाएगा, ठीक है। इसकी वैलिडिटी सिक्स मंथ है, लेकिन याद रखना, और आपको मैं डेली डेली बेसिस पे बेटे मैं आपको अपने पीडीएफ और नोट्स भी दूंगा, ठीक है। क्लास में आप जितने चाहे लाइव इंटरेक्टिव क्लास रहेगी, आप हमसे जितने चाहे उतने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए मेरे, बाकी सभी टीचर्स के नोट्स चाहिए, आप इसको Y170 code के साथ जाके ज्वाइन कीजिए, बाकी जिम्मेदारी आप मेरे ऊपर छोड़िए, ठीक है। एज it is दोस्तों, ये तो बात हो गई सीपीओ की। और बच्चों अब मैं बात कर लेता हूं थोड़ा सा सीजीएल के बारे में, क्योंकि आपको पता है सीजीएल की वैकेंसीज भी आने वाली। तो CGL tier one plus tier two का ये हमारा फाइनल सिलेक्शन बैच है। अब कह दो sir tier one plus tier two का मतलब क्या कि हम पहले टीयर वन पूरा कंप्लीट कराएंगे, आपको टीयर टू के लिए भी पढ़ाएंगे, प्रिपेयर कराएंगे। तो tier one plus tier two दोनों के लिए कंप्लीट बैच है। उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए प्राइस है, वाई वन सेवन जीरो इसका कूपन कोड है, अप्लाई कर दो। कितना आएगा? मात्र अठारह सौ उनतालीस रुपए में ये सीजीएल का बैच आपका हो जाएगा। तो वो बच्चे जो सीजीएल के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो हमारे इस बैच से जुड़कर अपनी पूरी प्रिपरेशन कर सकते हैं। कहां से ज्वाइन करना है? ठीक है, अड्डा, यहां पर आपको मेरे द्वारा लिखे गए हैंड रिटन नोट्स सब कुछ मिलेगा, पीडीएफ ईडीएफ सब कुछ मिलेगी। बट आपको क्या करना है, बस कूपन कोड लगाना है वाई वन सेवन जीरो। गलत कूपन कोड कोई ना लगाना, नहीं तो बाद में मुझसे मत कहिएगा कि सर ये प्रॉब्लम हो रही, वो प्रॉब्लम हो रही, चीजें टाइम पर नहीं मिल रही हैं, हर एक चीज। या आप बाद में टेलीग्राम पर आप लोग मेरे को मैसेज करते हो कि सर ये प्रॉब्लम आ रही है, हम क्या करें। तो वाई वन सेवन जीरो कोड के साथ ज्वाइन करो, आपका डेटा मेरे पास रहेगा, कोई भी डाउट आएगी मेरी जिम्मेदारी रहेगी, आपको कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, ठीक है। तो जितने भी लोगों ने अभी तक नहीं ज्वाइन किया है, वाई वन सेवन जीरो कोड है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। अब दोस्तों हुआ क्या, अब आपके मन में आया कि सर हम सीजीएल के लिए सीजीएल का बैच ले रहे हैं, सीपीओ के लिए हम सीपीओ का बैच ले रहे हैं, और आपको पता है सीएचएसएल भी आने वाला है, सिलेक्शन पोस्ट हमारा आ चुका है। वो बच्चे जो सिलेक्शन पोस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं, पंद्रह तारीख से हमारा सिलेक्शन पोस्ट आ रहा है, सिलेक्शन पोस्ट का बैच आ रहा है। सेम वही प्रोसेस है, वाई वन सेवन जीरो कोड लगाकर आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अठारह सौ उनतालीस रुपए, ऐप पे जाओ, कॉइन लगाओगे, प्राइस और कम हो जाएगा। सर हम कितने बैचेस लें, क्योंकि हम एग्जाम तो हम सारे देंगे। तो बच्चों मैं आप सभी लोगों से एक चीज कहना चाहता हूं, आप केवल एसएससी महापैक लो। आपको सीजीएल पढ़ना, आप सीजीएल के बैच से जुड़कर, सीजीएल के महापैक से जुड़कर पढ़ सकते हो। सीपीओ के लिए आप सीपीओ का बैच ले सकते हो, सिलेक्शन पोस्ट के लिए सिलेक्शन पोस्ट का बैच ले सकते हो। बट अगर आपने मेरी एक बात मानी कि सर हम क्यों ना एसएससी महापैक ले लें, एसएससी महापैक में बच्चे हम आपको सब कुछ एक साथ दे रहे हैं, पूरा एसएससी एक साथ कवर करा रहे हैं।
बत्तीस सौ उनचास रुपए इसका प्राइस है, वाई वन सेवन जीरो इसका कूपन कोड है, अप्लाई कर दो। मात्र twenty nine hundred eighty nine rupees में ये एसएससी महापैक बेटे आपका हो जाएगा। इसके अंदर हर वो चीज कवर है जो एग्जाम क्लियर करने के लिए आवश्यक है। इसमें आपका सीपीओ का बैच है, सीजीएल का बैच है, आपके नोट्स हैं, पीडीएफ हैं, वो सब तो मिल रहा है, प्लस मेरा पार्थ बैच। और आपको बता दूं पार्थ बैच इस समय का सबसे बेस्ट बैच है, जिसमें डेढ़ सौ घंटे के अराउंड मैथ पढ़ा रहा हूं, अर्थमेटिक प्लस एडवांस। और ये बैच मैं सीपीओ से पहले खत्म करने की कोशिश करूंगा कि सीपीओ से पहले वो बच्चे जो पार्थ बैच से पढ़ रहे हैं, मैं आपसे कहता हूं उनको सिलेक्शन में कोई नहीं रोक पाएगा। एटलीस्ट मैथ तो उनकी प्रॉपर क्लियर रहेगी, maths में उन बच्चों को स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा। तो इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए सबसे बेस्ट है कि आप एसएससी महापैक से जुड़ जाएं। और अगर आप एसएससी महापैक लेते हैं अड्डा 247.com या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके, मैं फिर कह रहा हूं कूपन कोड गलत मत लगाना, नहीं तो फिर बाद में आप मेरे से कमेंट में मैसेज मत करिएगा सर आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, हमको वो प्रॉब्लम हो रही है। ठीक है, वाई वन सेवन जीरो कोड लगाना है, नोट कर लो इस कूपन कोड को। ठीक है, ये प्राइस और कम हो जाएगा। ठीक है, ये बारह महीने तक वैलिड है, ये बारह महीने तक वैलिड रहेगा। ठीक है, ये प्राइस और कम हो जाएगा बारह महीने। वाई वन सेवन जीरो कोड के साथ ज्वाइन करोगे, मेरी तरफ से आपको एक गिफ्ट। वो बच्चे जो एसएससी महापैक लेंगे वाई वन सेवन जीरो कोड के साथ, आपको मेरा पार्थ बैच इसमें मेरी तरफ से फ्री मिलेगा। ये मेरी कमिटमेंट है आपको कि मैं आपको अपना पार्थ बैच फ्री कर दूंगा, जो कि एसएससी और रेलवे दोनों का कंबाइंड मैथ का बैच है। ठीक है, यहां पर बच्चे आप देख सकते हैं दो हज़ार प्लस घंटे की लाइव क्लासेस हैं, छह हज़ार प्लस टेस्ट सीरीज हैं, दो हज़ार प्लस ई बुक है, दस हज़ार प्लस वीडियो कोर्सेज है, इतना कंटेंट है। लेकिन कंडीशन केवल एक है कि Y one seven zero coupon code लगाकर आपको ज्वाइन करना है। ठीक है, तो जितने लोगों ने नहीं ज्वाइन किया है, वाई वन सेवन जीरो कोड है, जाइए ज्वाइन कीजिए। आपको पता है रेलवे की तैयारी कर रहे हैं आप, रेलवे का बैच ले सकते हैं, महापैक ले सकते हैं। और एसएससी के लिए बच्चे आप एसएससी का महापैक ले सकते हैं। और अगर कोई ऐसा बच्चा जो एसएससी और रेलवे दोनों एक साथ पढ़ना चाहता है, वो हमारा एसएससी प्लस रेलवे महापैक ले सकता है। कूपन कोड केवल एक लगेगा, वाई वन सेवन जीरो। ठीक है, तो जितने लोगों ने नहीं ज्वाइन किया जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। आज के लिए दोस्तों यहीं तक रखते हैं, कल आगे कंटिन्यू करेंगे। तो मुलाकात करते हैं अपने साथ, महापैक में मेरी क्लास लगी हुई है, वहीं पर आपसे मुलाकात करते हैं। जितने लोगों ने नहीं ज्वाइन किया, अगेन मैं कह रहा हूं कूपन कोड गलत मत लगाना, Y one seven zero coupon code है, जाइए और ज्वाइन कीजिए। ठीक है दोस्तों, चलिए जय हिंद दोस्तों, जय हिंद।